नमस्कार दोस्तों गौर्मेंट ने बोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से लिंक करने की जो पहले समय सिमा 1 अप्रिल 2023 तैयं की थी उसको बढ़ाके 31 मार्श 2024 कर दिया है यानि आपको एक साल की मोहलत मिल गई है आपको अपने बोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से लिंक करने की आज इस वीडियो में मैं आपको complete process demonstrate करके बताने वाला हूँ कि आप अपने mobile से या अपने बोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से कैसे लिंक कर सकते हैं यह बहुत ही आसान प्रोसस है आप अपने mobile से घर बैठे बोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं आपको इसके लिए कहीं भी जाने की जरूत नहीं है तो चलिए वीडियो को शुरू करते है आपके बोटर आईडी कार्ड को अधार कार्ड से लिंक करने के लिए आपको एक app की जरुत पड़ेगी, जो आपको play store में मिल जाएगा, आपको play store में जाना है, यहाँ पे आपको type करना है, water help line, water help line आपको download करना है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसका 10 million plus download है, यह app पूरी तरीके से safe है, इसको आप download करें, app download हो चुका है, यहाँ पे आपको disclaimer आपको अपना agreement देना है, और next पे प्रेस करना है, अब आप यहाँ पे जो भी language चूच करना चाहें, आप जिस भी राज से हैं, हिंदी, इंग्लिज, पंजाबी, गुजराती, मराथी, जो भी language आप चेंज करना चाहें, आप अपनी सुविधान सार चूच कर सकते हैं, और get started पे click करना है, आपको जो window खुलेगी, उसका interface कुछ ऐसा होगा, इसमें से आपको voter registration पे click करना है, फिर आपके सामने कुछ multiple options दिखेंगे, आपको यहाँ पे बहुत सारी voter services दिखाई देंगी, जैसे language setting, जैसे new voter registration form 6, deletion form 7, correction of entries form 8, इनमें से आपको यह वाला form select करना है, form 6 इस पे आपको click करना है, यहाँ पे आपको अपना login बनाना है, अगर आप पहली बार register करना है, तो आपको यहाँ पे new user पे click करना है, new user पे click करने के बाद mobile number डालना है, sent OTP करना है, और necessary formalities को complete करना है registration की, मैंने अलड़ी register कर रखा है, तो मैं इसको skip करता हूं, और मैं direct login करत हूं, आपको अपना password डालना है, password डालने के बाद, आपको ऐसा screen दिखाई देगा, तो यहाँ पे आपको let's start पे click करना है, अब आपके सामने जो भी screen आएगी, वो यह आपको से पूछ रहा है, do you have a ID or voter ID number, अगर आपके पास voter ID number है, तो यहाँ पे आपको voter ID select करना है, करना है, फिर हमें अपना voter ID number डालना है, इनकेस अगर आपके पास voter ID number नहीं है, तो आपको इसको select करना है, और फिर next करना है, फिर आपको अपना voter ID number search करना है, आपके जिले से, आपके तैसिल से, और आपके गाउं से, अस्तवा सहर से, तो यहाँ पे आपको अपना नाम डा आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है आपको अपनी एस सेलेक्ट करना है आपको अपना डेस्टिक सेलेक्ट करना है और आपको अपनी असेमली सेलेक्ट करना है और फेस्ट डेटेल पे क्लिक करना है तो आपका जो भी डेटेल होगा वह यहां पर दिखा देगा मेरे पास लेडी बोटर आइडी नंबर है इसलिए मैं इस option को चूज करूँगा और next को क्लिक करना है अब मैं यहाँ पर अपना बोटर आइडी नंबर डालता हूं अब मुझे अपना state लेड़ करना है जैसे मैं उत्तर प्रदेश करेने वाला हूं तो उत्तर प्रदेश स्लेट करता हूं और फेच्ट डिटेल पे क्लिक करता हूं जैसे आपको एक मैसेद दिखाए देगा भी है फॉन्ट इस रिकॉर्ड इंटर बोटर आईडी प्लीज क्लिक टू प्रोसीड बाद आपको next पर click करना है तो आपका पूरा detail यहां पर prefilled condition में आ जाएगा अब यहां पर जहां पर अधार number आ रहा है यहां पर आपको अधार number टाइप करना है आपको अधार number सही ध्यान से प्लेस आफ अप्लिकेशन, उसके बाद आपको अपना मुबाईल नंबर वेरिफाई करना है, वेरिफाई पर क्लिक करना है, इसके बाद दुबारा से आपके मुबाईल नंबर पर एक OTP भेजा जाएगा, यहां पर आपको अपना मुबाईल नंबर डालना है, जो मुबाईल फाइनली आपको form 6 भी रिव्यू करने के लिए बोल रहा है, आप अपना form पूरी तरीके ध्यान पूरवक्त देख लिजिए दुबारा से, आपको confirm पर क्लिक करना है, आपका voter ID आधार कार्ड से successfully link हो चुका है, यहाँ पर आपको एक message दिखाए देगा, your application has been submitted successfully on date this, your reference ID is this, को okay करना है, अब आपका voter ID कार्ड आधार कार्ड से completely link हो चुका है, इसके लिए आपको कहीं भी दोड़ने की जरुद नहीं है, आप दो मिनुट से भी कम समय में आप अपने voter ID कार्ड को आधार कार्ड से link कर सकते हैं, घर बैठे, अपने mobile से, online, तो उमीद हो दोस्तों, आपक होने का फर्ज भी अदा करें, नमस्कार, जाहिन